कैसे हो मेरे प्यारे दोस्तों एक बार फिर से आपका स्वागत है आप ही के अपने चैनल में जिसका नाम है लिविंग विद राजपूर्ट और नेट्फिक्स पे इतने सारे के ड्रामाज देखने के बाद हमें भी चूल मची थी कोरियन खाने की तो हम आज जा रहे हैं खाने जैपनीज और कोरियन एक अमेजिंग से रेस्टरॉंट में और इस अमेजिंग से जैपनीज कोरियन थीम्ड रेस्टरॉंट का नाम है और गैमी यह एक जैपनीज थीम्ड रेस्टरॉंट है जैसे कि आप देखी रहे हैं और आपका स्वागत करती है यहाथ हिलाने वाल के बिल्ली जैसे ही आप यहां एंटर करते हो यू आ वेलकम्ट विट प्लेजन्ट स्मेल अफ एशिन फूड और काम अन्सोलफूल जैपनीज मुजिक यहां का अम्बियंस आपको ट्रांसपोर्ट कर देता है सीध है एक जैपनीज काफे में सिचुएट इन जैपन में भी विद इस वोड़न फरनिचर, बैंबू डेकॉर और वाल्स डेकॉरेट इस जैपनीज पैंटिंग्स और किमोनो और जैपनीज और जैपनीज रेस्टरांट और जी हां इनका आउट्डोर सीटिंग भी कुछ कम नहीं है तो गाइज अब बारी आती है खाना खाने की इनका मेन्यू इस दिवाइड इंटो टू पार्ट इस वान इस कोरियन और जैपनीज और हमारे हल्प के लिए इनके प्यारे सर्वर्स हाजिर थे आये देखते हैं ये क्या सज़ेस्ट करते हैं हमें आज के लिए ये डीटा। रमशी जफ्तत्री के लिएamelा ठालाओ civil कवरेंट sû犬े डीट प्रट्स्ट्ड्स आपनिज क्यो भीडविग एक स्विट और हैं वहश्या, प्यूम टट्राओ प्यूमे प्राषिय क्या थे जब एक तम्लिंगर दिए की ते लिए लिए मिया है जाहरी टत्रभ बच्ट की की नच्छिय है, और राटो सिर जातियो नच्छिया टक नच्छिय है जाक यह रखर दोड्याओ था प्रूंड गिल्स प्रूंब तो एंट नच्छिय अजर ए घगर घगर है तो जैसे ही हमने व्रडर किया, हमें सर्व किया था, एक सालड विछ सम्ड्रेसिंग। और obviously हम Japanese या Korean restaurant में जाते हैं तो हमें soju तो ट्राइ करना ही था because of crash landing and all of that. तो guys यह एक sweet alcoholic Korean drink है जिसे कुछ इस तरीके से खोला और सर्फ किया जाता है. अगर आप regular alcohol पीते हैं तो आपको शायद इसका टेस्ट बहुत ज्यादा अच्छा लगेगा और आप और दू तीन बार मलवाएंगे लेकिन आज यू नो आई दोंट ड्रिंक तो लेट्स इट तो गाइस हमारे आज के डिनर के शुरुवात हुई स्टर्ड फ्राइड वेजीज के साथ यह एक अथेंटिक कोरियन देश है जो आपको बहुत ही minimal spices और ड्रेसिंग के साथ सर्व की जाती है इसके अंदर sprouts different kind of veggies zucchini bok choy and broccoli and बहुत सारी ऐसी चीज़े थी हमें आधा गंटा तो सिर्फ chopsticks से खाते कैसे है वो decide करने में लग गया बड़ फाइनली बड़ फाइनली जब यह खाना हमारी पकड में आया और हमने फ्रस्ट बाइट ली कि guys this was delicious और जैसे ही हम एक एक करके सबजियों को पकड़ रहे हैं अपनी दो डंडियों से तभी और एक डिशा गई यह है तबो की तबो की जैसे कि आप कुछ लोग जानते ही होंगे मुग बैंक के वीडियो जो आप बिंज वाच करते हो यूट्यूब पर इस आर कोरियन र सॉस को टेक्टर में यह बहुत ही सॉफ्ट राईस केक्स होते हैं बट दे ऑर एपसल्यूटली अ दिलाइट फर यूर पलेट यह थोड़े से स्वीट थोड़े से स्पाइसी रहते हैं और इन्हें स्टर फ्राइट किये जाता है या लोंग को खुक किया जाता है आक्छली इसके बाद बारिया थी है थे फेमुस पॉट स्टिकर्स की जी हाँ इस वर वेजी डंपिलिंग्स सर्फट विट असाइड आफ सॉय सॉस अंद तिल यह बहुत ही सॉफ्ट है थे इसलिए ज्यादा डोई नहीं लगे और अंदर का टेस्ट काफी अच्छा था गाइस दिस अमस्ट्राइ इतना अमेजिंग फूड खाते गाते हमें थोड़ी सी गर्मी लगने लगी थी और इसलिए हम आगे थे अंदर तो आगे का खाना चलिए अंदर खाते और अगर आप सारी ट्रेंट को फॉलो करते हैं तो आपको फेमस ओमू राइस तो पता ही होगा आपने इंटरनेट पर ये चाचा को तो देखा ही होगा ये है शेफ मोटो कीची प्रॉम दे कीची कीची रेस्टरांट इन क्योटो जपैन और इनकी ये फेमस डिश है ओमू राइस ये ओमलेट ओवर राइस ठीक है तो हमने ट्राइ करने के लिए उसे मंगवाय था ये हमारे छोटू रेस्टरांट ज्यादा अच्छे से करता है लेकिन फिर भी दिस वस्क्वाइड नाइस जो अगली डिश हमने खाई वो थी जाजंग मैन ये जाजंग मैन जो है वो चाइनीज प्लस कोरियन नूडल डिश है और ये सर्व की जाती है एक ठिक ब्लैक बीन सॉस के साथ जो के बनी हुए थे ब्लैक बीन और वेजी च्छे और गार्णिश में हमें दिये गए थे दो तोड़ी काकडी और टमाटर गाइस देखने में ये थोड़ी सी वियर्ड लग रही थी ये डिश बाट लेट मी तेल यू दिस डिश वस अमेजिंग इनके नूडल जरा भी मैगी जैसे नहीं टेस्ट कर रहे थे और ये जो डाक ब्लाक बीन सॉस था गाइस सीरियसली इसका ट अब हमने सोचा यहां इतनी दूर तक आई गये हैं तो क्यों ना साके भी ट्राइग किया जाएं तो गाइस साके है एक एलकोहलिक ड्रिंक जो के जैपनीज अलकोहलिक ड्रिंक है और इसे वार्म साके के तोर पे भी सर्फ किया जाता है और कोल्ड में भी सर्फ किया जाता है तो अब आई थी सूशी की बारी जी हाँ गाईज, the famous Japanese sushis are here और हमने अबिसली वेजटेरिन सूशी मंगवाई थी लेकिन उन्होंने ये सूशी भी परफेक्टली बनाई थी तो परफेक्ट स्टिकी जैसमीन राई is covered with nori sheets या seaweed paper sheets, these were just tasting amazing और हमने अकंपनीमेंट में इसको डिप किया थोड़े से किम्ची में, थोड़े से स्वोय सॉस में and they were absolutely perfect नव गाईज, this was one of my favorite dishes ये था a vegetarian take on the famous Japanese oyster pancakes, that is okonomoyaki so guys basically okonomoyaki एक crispy pancake है Japanese pancake जिसके अंदर scallions होते हैं spring onions, बहुत सारे veggies होते हैं eggs होते हैं, oyster होते हैं oyster mushrooms होते हैं लेकिन बिकोज यह हमारा vegetarian version था oysters को छोड़ के बाकी सारी चीजे थी these were topped with amazing sweet mayo it was absolutely delicious guys उसके बाद तुरंथ ही हमारे authentic amazing smelling ramen balls आ गे मेरे दोस ने मंगवाए थे chicken ramen ball and हमने vegetarian ramen ball मंगवा था oh my goodness guys it looked absolutely tantalizing with that spicy chicken mince on the top with two perfectly boiled eggs guys it was to die for उस दोरान एक अलग टाइब की sushi यह California roll हमारे table पर आ गया था जो के बना हुआ था avocados और asparagus से जी हाँ तो अब बारी थी खाने की the most amazing dish of the night that was spicy tofu जी हाँ these perfectly grilled cubes of soft tofu served with some spicy sauce यार कुछ amazing साही खाना था यार यहां का guys just check it out यार कितना soft oh my god इतना amazing soft piece of tofu मुह में रखते ही घुल जाता था इतना amazing था यह और उसी के साथ साथ हमने एक spinach dumplings भी मंगवा लिये था है these were served with amazing type of sauces एक garlic sauce था, एक sweet chili sauce था, एक soya chili sauce था it was just mind blasting तो चलिए अब खाने की बारी आगई थी उन amazing ramen bowls को guys इनका broth was just spectacular जो veggie broth था या I am sure के उन्होंने बुलियों नहीं यूज किया इस बार लेकिन जो टेस्ट सा ब्राथ का it was absolutely amazing इनकी original hand-pulled noodles थे जो के उन्होंने रामन बोल में डाले हुए थे and they were just absolutely bouncy and chewy and soft at the same time एक चीज हमने absolutely notice की है यह origami में आकर कि यहां पर जो quality of ingredients यूज किये जाते हैं वह absolutely freshest है जैसे कि यह जो बॉक्चोई आप देख रहे हैं या फिर जो नूडल्स आप देख रहे हैं वह बहुत ही ज्यादा फ्रेश यूज किये गए हैं इवन आपको कोई भी ऐसे sauces में भी पुराने flavors की vibe नहीं आएगी यह absolutely delicious लग रहे थे और बिकॉज हम लोग ज्यादा ही spicy काते हैं तो मुझे यह spicy sauce add करना ही पड़ा था इसमें और यह गया chili oil, chili oil was oily था I was expecting more of garlic but it was absolutely gorgeous guys this is a must try in origami origami अपने खुद के breads और buns भी बेक करता है तो हमने एक famous melon pan या melon bun जिसे कहते हैं वो हमने करीदा और obviously deserts to try करने ही थे तो हमने यह matcha cheese cake मगवाया जो कि इतना soft or delicious था guys मैं क्या बता हूँ it was just amazing माचा बेजिकली एक green tea flavor है जो के Japanese food में और Korean food में बहुत ज्यादा यूज होता है जिनको एक acquired taste पसंद होता है green tea का उन्हें शाहिद यह desert बहुत ही ज्यादा amazing लगेगा so guys अब सिर्फ एक ही चीज बच जाती है हमें करने की जो है rating हम इस amazing restaurant को rate करते हैं a super duper 4.9 out of 5 जीहा इसका ambience was absolutely stunning इसका food was tantalizing the service was absolutely impeccable and the value for money was super duper amazing so आपका origami आना तो absolutely बनता है boss and by the way यह जो एरिया है वो उनका उपर का एरिया है जहापर एक South Indian restaurant को लगने शुरी किया है so यह था a super duper review about origami अगर आपको यह वीडियो अचा लगो तो प्लीज दू लाइक, कमेंड और शेयर see you until next time bye bye झाल